नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Prime tv और मैं कीर्ति लेकर हाजिर हूं एक बड़ा मुद्दा। और आज हमारे साथ इस बड़े मुद्दे पर चर्चा करने के लिए जो बड़ी शख्सियत मौजूद है उनसे हर कोई वाकिफ है। हालांकि बता दें कि उत्तर प्रदेश में चुनाव आने वाले हैं, 2022 के चुनाव नजदीक हैं और इस नजदीक आते चुनाव के बीच भाजपा के सहयोगी दलों की मांगे भी बढ़ गई हैं। कुछ दल नाराज हो गए तो कुछ दलों की जो मांगे हैं वो खुलकर अब सामने आने लगी है। तो आज हमारे साथ एक ऐसे ही पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जिन्होंने भी एक ऐसी ही ताल ठोक कर मांग रख दी है। हालांकि उन्होंने का कहना है कि आरक्षण चाहिए, लेकिन पार्टी में हिस्सेदारी को भी वो कहीं ना कहीं सुनिश्चित करना चाहते हैं, डिप्टी सीएम का पद चाहते हैं। तो आज उन्हीं से जानेंगे कि वो डिप्टी सीएम के पद के लिए क्यों अड़े हैं और क्या इसी पद को लेकर वो आगे 2022 के चुनाव में बीजेपी का दामन थामेंगे या फिर कोई और विकल्प भी उन्होंने सोच रखा है। तो इसी पर आज चर्चा करने के लिए हमारे साथ निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर संजय निषाद, या फिर आप कह लीजिए political godfather of fisherman doctor Sanjay Nishad ji हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका, अपना कीमती वक्त निकालने के लिए।
धन्यवाद आपको मैडम।
संजय जी, सबसे पहला सवाल मेरा आपसे यही है, मैं आपसे सबसे पहले यही जानना चाहती हूँ, आपने डिप्टी सीएम पद की मांग की है, उसको लेकर आपका क्या कहना है?
पहले तो मैं इस चैनल को बधाई दूंगा कि कम से कम इस देश में जो आज़ाद कराने वाला परिवार है, ये जो मछुआ समुदाय है, पहले सड़कें नहीं थी, नदियों से दुनिया में व्यापार होता था, दुनिया के आक्रमणकारी नदियों के माध्यम से आते थे। हमारे लोगों ने अंग्रेजों से, मुगलों से लड़ा है, उन्होंने कानून बनाकर उजाड़ा है। 12 अक्टूबर अठारह सौ इकहत्तर को क्रिमिनल कास्ट घोषित किया इन्हें और देश को आज़ाद कराया। संविधान बना, संविधान में मझवार, गौड़, तुरैया, खरवाल, विराट, खरोट, कोली सात नामों से इनकी सूची में सूचीबद्ध है। और राष्ट्रपति ने नोटिफिकेशन भी कर रखा उत्तर प्रदेश में कि केवट मल्लाह को मझवार में गिनो और कश्यप कहार को जो है तुरैया में गिनो। तो ऐसी पिछली सरकारें ये पाँच साल सोलह दिन, पाँच साल सोलह दिन देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में। वो जो काला कानून था अंग्रेजों का कि डॉक्टर का बेटा डॉक्टर होता है, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर, बदमाश का बेटा बदमाश, ये मछुआरे बदमाश हैं, ये क्रिमिनल कास्ट हैं, जन्मजात अपराधी हैं, इन्हें जेल में भेज दो। वो काला कानून देश के आज़ाद होने के बाद भी था। जब इकतीस अगस्त उन्नीस सौ बावन को जब हमारे लोगों ने चंद्रिका राम निषाद सांसद गए, उन्होंने पार्लियामेंट में डिबेट किया, धरना दिया, दस हजार लोगों ने पार्लियामेंट को घेरा था, तब वो अंग्रेजों का बनाया काला कानून हटा। हमारे लोग दस पाँच साल सोलह दिन देश में गुलाम थे, आज़ाद भारत में गुलाम थे। जो आरक्षण लिखा गया था कुछ लोगों ने उसे लूट लिया। वही लुटेरे लोग जो है गद्दियों पर बैठे हैं, अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, नेता हैं। हम लोग इस मुद्दे के हल के लिए निषाद पार्टी का हल हुआ। हमारे लोगों का मानना है कि भाई जब दलित समाज दलदल में था, अंबेडकर ने संविधान बनाया, उनके पास एक नेता बहुत ताकतवर थे, जगजीवन राम साहब साहब थे। वो जब थे तब भी दलित माँ के, दलित माँ के कोख से हरवा पैदा होते थे। लेकिन आज के दिन में जब उनकी पार्टी आ गई, एक नीला झंडा, एक नेता, एक नारा हो गया, अपनी पार्टी आई तब उन्हें वो जो है उनके जो जितनी उपजातियाँ थी जाटों की, लेदरमैन कम्युनिटीज की, उनके सभी उपजातियों को मिलना शुरू हो गया। आज उनके लोग हाकिम पैदा होते हैं। मैं यही कहने के लिए निषाद पार्टी का जन्म हुआ कि निषाद राज के किले पर कभी राम गए थे, अयोध्या से निकाले गए थे, उनके पास सेना नहीं थी। लंका पर विजय निषाद राज के सेना ने प्राप्त की थी और उन्होंने देखी थी। राम ने अपने कैबिनेट में अपने साथ वो दोनों बड़े, वो बड़े भाई थे, छोटे भाई थे, और राम ने अपने कैबिनेट में निषाद राज की जगह थी। लेकिन आज सत्तर साल से किसी ने कैबिनेट में जगह निषादों को नहीं दिया। ये अट्ठारह परसेंट आबादी जो देश का आज़ाद कराने वाला है, अगर इन्होंने दिया ही होता, चाहे कोई भी पिछली सरकारें, हम नाम लेना नहीं चाहते हैं, अगर उन लोगों ने देना ही होता तो हमें पार्टी बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, अपने समाज के दर्द को लेने के लिए दर दर हम लोगों को भटकना नहीं पड़ता।
बिल्कुल संजय जी, आपका संघर्ष पूरा।
तो आज के दिन में हमारे समाज ने निषाद पार्टी इसीलिए बनाई कि बहुजन समाज पार्टी में उन्होंने मुख्यमंत्री हुई तो उनका सत्ता में सब मिल गया। जब डॉक्टर संजय मुख्यमंत्री बनेंगे, निषाद का बेटा मुख्यमंत्री बनेगा, जिस समाज का राजा होता है समाज ताजा होता है। अगर तीन परसेंट के लोग, तीन जिनकी संख्या कम है, अगर वो मुख्यमंत्री बन सकते हैं, हमारी संख्या तो अट्ठारह परसेंट है, एक सौ साठ सीटें निषाद बाहुल है, हजारों झीलें हैं।
लेकिन संजय जी, आप मंत्री नहीं हैं, एमएलए पद पर नहीं है, एमएलसी नहीं है, उसके बावजूद मुख्यमंत्री पद की आपने उप मुख्यमंत्री पद के लिए मांग रखी है, क्या आपको लगता है ये सही और ये मांग क्यों रखी आप?
तो भाई देखिए, सारी समस्याओं का समाधान इस देश में जो है वो जो है संविधान करता है। संविधान में जगह लिखा हुआ है कि बिना चुनाव लड़े प्रधानमंत्री बनो, बिना चुनाव लड़े मुख्यमंत्री बनो, बिना चुनाव लड़े कैबिनेट बनो, बाद में आप सत्ता के साथ आओ और फिर वो एमएलसी बन के उनका टाइम पूरा किया जाता है। ये कहाँ लिखा है कि हम विधायक एमपी एमएलए रहेंगे तब बनेंगे। माननीय yogi adityanath जी जब मुख्यमंत्री बने थे उसके ढेर दिन बाद उनके एमएलसी बनाए। प्रधानमंत्री चुनाव जो है आए थे मनमोहन सिंह, तो वो चुनाव नहीं लड़े थे, फिर भी उन्हें राज्यसभा बनाया गया। हम कहते आज हम हमारी हम लोगों ने एक वोट बैंक है, ये वोट बैंक नेताओं के पॉकेट में था, हमारे नेता बेचारे मारे गए। जितने भी नेता आए, चाहे महेंद्र सिंह राजपूत, धनीराम वर्मा, रघुवर दयाल वर्मा, मनोहर लाल, जयपाल कश्यप, झूरी बिंद, मैं कहता हूँ जमुना निषाद, फूलन देवी, सारे नेताओं ने संघर्ष में मारे गए। हम भी मारा जाऊंगा, लेकिन हम लड़ाई लड़ेंगे, अपने समाज की लड़ाई लड़ते हुए जान देंगे।
लेकिन संजय जी, आप जिस तरह से कह रहे हैं कि वोट बैंक आपके हिस्से में है, तो आप सीधे तौर पर ये कह रहे हैं कि अगर आपको चेहरा नहीं बनाया जाता है तो आप सहयोग नहीं देंगे, आप सहयोग हटा लेंगे।
देखिए, हमारे समाज की एक मांग है, कि हमारे समाज का कहना है कि निषाद को आज नहीं कल कभी हम मुख्यमंत्री बनाएंगे, लेकिन आज भारतीय जनता पार्टी सत्ता में है। हमारे समाज की एक मांग है, जब मैं नड्डा साहब के बाद दिल्ली में जब अमित शाह से मिल के आया कि भाई दो हज़ार जब उन्नीस में आप आपके साथ आए तो आपने कहा था इस सामाजिक मुद्दे को हम हल करेंगे, इनके आरक्षण का जो विसंगति है। मैंने कहा क्या मामला है, तो मैंने उनसे यही बताया कि राष्ट्रपति ने लिख रखा है कि केवट मल्लाह का मझवार दो, लेकिन कुछ बेईमानों ने हमारा नाम पिछड़ी जात में डाल दिया है। हमारी जो फाइल है, जो उस फाइल के आधार पर राष्ट्रपति ने लिखा, उसको मुकुल वासनिक और शैलजा ने गायब करा रखा है। दिल्ली मैंने मुकदमा करा रखा है नई दिल्ली संसद भवन मार्ग में। तो मैं कहता हूँ आपने ही उत्तराखंड में एक लेटर भेजा है कि शिल्पकार जाति नहीं जातियों का समूह है, उसकी प्रजापति मिले। उसी तरीके के एक लेटर भेजना है, उत्तर प्रदेश में एक लेटर भेजना है कि भाई निषाद जाति मछुआर जाति नहीं जातियों का समूह है, मिलने लगेगा, पिछड़ी से नाम निकाल दीजिए हमारा। तो मैं यही इतना कहा था, उन्होंने कहा हो जाएगा। हमने इतना कहा था भाई सत्तर साल से हम लोग लिखे हुए हैं मझवार गौड़ तुरैया, लेकिन हमारा पावर न होने के नाते, हमारा प्रतिनिधित्व न होने के नाते वो लागू नहीं हुआ, जिसका प्रतिनिधित्व था उसे मिल गया। तो अगर निषाद पार्टी को पावर दिया जाए, केंद्र और राज्य में मंत्री दिया जाए, तो आज उसको लागू करा।
पावर आपको चाहिए क्योंकि आप अपने लोगों की मांग उठाना चाहते हैं, उनके प्रति आपकी जो कर्तव्य बनता है उसे सामने लेके आना चाहते हैं। लेकिन इसको लेकर 2022 का जब चुनाव नजदीक आया तब आपको लगा कि अब आवाज उठानी है।
नहीं देखिए, मैं तुरंत जब हुआ जीत के गए, मैं मोदी साहब मोदी सामने बैठा और मोदी जी ने निषाद जी निषाद जी पुकारा और उन्होंने कहा भाई हमें याद है आपके समाज का दर्द, थोड़ा समय दे दो। सत्तर साल से धारा तीन सौ सत्तर खत्म करने में लगा हमें, हमारे लोगों को ढेर सारा मंदिर बनाने में इतना टाइम, थोड़ा हमें समय दे दो। समय दे दिया, महामारी आ गई, महामारी आने के बाद भाई दुनिया में सारे लोग समय दे, अब महामारी खत्म हो गई क्योंकि उसका नुकसान हो गया। मैं उनसे भाई मित्र हूँ, किसी मित्र का नुकसान नहीं हो। मैं कह रहा हूँ कि मैं उनसे बताया अभी जाकर नड्डा साहब से कि यही बात कि हमारा समाज नाराज हुआ, कांग्रेस खत्म हो गई, समाज नाराज हो गया, सपा बसपा खत्म हो गई। आज के दिन मेरा समाज देखो नाराज हो गया, अलग से त्रिस्तरीय चुनाव लड़ लिया, भाजपा चौथे नंबर पर आ गई। ये इनको खुश, इनको दुख दे के आप खुश नहीं कर सकते। मैंने उनसे यही कहा कि अगर आप कैबिनेट में जगह दिए होते, केंद्र में मंत्री बनाए होते, तो मत्स्य मंत्रालय द्वारा बीस हजार करोड़ रुपया उत्तर प्रदेश में देश में मछुआरों के नाम से दिया गया, लेकिन उसमें एक
बात तो संजय जी यहीं पे आ जाती है ना, उप मुख्यमंत्री के साथ साथ कैबिनेट में मंत्री का भी पद चाहिए।
मैं कहता हूं कि जब तक हमारे तो देखिए मेरे समाज का मांग है कि उप मुख्यमंत्री बना देंगे तो आसानी से भारतीय जनता पार्टी दो हज़ार बाईस की सत्ता में आ जाएगी। ये हमारा मांग नहीं, मेरे समाज का मांग है। मेरे समाज के लोगों ने तो हमें मुख्यमंत्री बनाने के लिए पार्टी बनाई है ना, उनका मांग है। भारतीय जनता पार्टी को लगेगा कि डॉक्टर साहब के केंद्र में कैबिनेट बनाने से हमें फायदा है तो बनाएंगे, उनको लगेगा, उनको लगेगा, उनको नहीं देखिए, हाँ
तो संजय जी आप गए तो दिल्ली में भी मुलाकात की आपने, जेपी नड्डा से भी मुलाकात की, अमित शाह जी से भी मुलाकात की, उसके बाद आपने केशव प्रसाद मौर्य और मुख्यमंत्री से भी मुलाकात की, तो बात बनी आखिरकार आपकी कि नहीं?
मैं कहता हूं हम मांगे नहीं, मांगने वाले नहीं, हम लोग देने वाले, वोट दे के सत्ता मिला है भाई। जब सपा बसपा एक हो गई, हम अकेले होकर मोदी जी साथ खड़े हो गए, चालीस सीटें के एमपी कहते हैं कि डॉक्टर संजय की जीत है कि हम जीत के आगे एमपी आ गए। इतना अगर बहुमत से इतने वोट से हमने उन्हें जिताया है तो मेरा नहीं अधिकार बनता है। और उनका सम्मान मैंने कहा जो कहे हैं कि आपको हम आरक्षण देंगे, आपको जो है केंद्र और राज्य में मैं कैबिनेट दूंगा, पावर दूंगा, जाकर अपने समाज की सेवा करो। मैं वही तो उनसे कहा कि अगर अब मैं, मैं, मैं कहता हूं आज के दिन मैं वही कहा ना कि अगर देंगे तो वॉइस अच्छा जाएगा, नहीं देंगे तो देख लीजिए नाराज मेरा समाज।
बात बनी कि नहीं बनी? नहीं देंगे तो यानी कि तो बिल्कुल डील आप कर रहे हैं सामने से कि अगर आप मान गए कि कैबिनेट में मंत्री पद और उसके साथ उप मुख्यमंत्री पद,
नहीं, मेरा तो मामला है कि एक ही आरक्षण है, आरक्षण लिख दीजिए एक लाइन का। मैंने उनसे कहा जो देना हो, अगर जो सीटें देना हो आपके ऊपर है, लेकिन सम्मान देंगे।
तो यानी हम ये मान लें संजय जी कि अगर आपकी मांग नहीं मानी गई, उप मुख्यमंत्री पद नहीं दिया गया, चेहरा नहीं बनाया गया, तो 2022 में बीजेपी नहीं जीत रही है।
नहीं भाई, मैं देखिए ये तो आज के दिन में निषादों को नाराज करने से, निषादों का हक हिस्सा लुटाने से आज समाज नाराज है ना। अगर आज के दिन में ये दिए होते कैबिनेट उत्तर प्रदेश में, तो आज के दिन में वो अधिकारी बदमाश निषादों को नाराज नहीं करता कि पंद्रह दिन में पंद्रह लाख का उनके टेंडर का पैसा जमा करना, लॉकडाउन में जमा करना, दे भी दिया दो चार पाँच लाख, टेंडर कैंसिल कर लिया, तो ये नाराज नहीं होते। आज के दिन में जो पैसे दिल्ली से आए, अल्पसंख्यक के कुछ जो व्यापारी हैं वो सब ले लिया। तो आज के दिन मेरे समाज की मांग है, भारतीय मेरा मांग यही है, हमारा कहना मित्र के हैसियत से कि कहना है कि निषाद पार्टी आप मुद्दे के समझौते हुए थे, आपने जो वादा किया था हमने मांगा नहीं था, खुद कहा था उसे लागू कर दीजिए। पहला आरक्षण था, दूसरे नंबर पर हमारे समाज के ऊपर राजनीतिक मुकदमे लगे थे, उनको दे दीजिए। आरक्षण जब हो जाएगा तो हमारे लोगों को नौकरी मिलेगी, हमारे लोग एमपी एमएलए हो जाएंगे, आज हमारे मुकदमे वापस हो जाएंगे तो घर बस जाएगा। फिर तीसरा, हमारे लोगों को पिछली सरकारों ने ताल घाट नदी छीन लिया, रोजी रोटी दे देंगे। तीस चौथे नंबर पर हमारे लोगों को समायोजित करेंगे तो अपनी आवाज को हम लोग उसे लागू कर
मांगों को लेकर तो उन्होंने आपको एक लोकसभा सीट भी दी, प्रवीण निषाद को आपको दिया गया संत कबीर नगर, उसके बावजूद आपको तो साफ साफ इतना दर्जा दिया जाता है कि मुख्यमंत्री के साथ अभी आप चाय पर चर्चा भी करके आए कुछ दिन पहले, अमित शाह से भी मिलकर आए, मुलाकात करके आए, तब भी आप दुखी हैं, आप कह रहे हैं आपकी बात नहीं सुनी जाती।
नहीं, ये तो मेरे समाज का दर्द है, हम तो तब भी खुश आज भी खुश हैं।
यहाँ समाज है कि परिवारवाद है कि सिर्फ संजय निषाद और प्रवीण निषाद है अभी?
देखिए परिवारवाद नहीं, संघर्षों का परिवार, वो संघर्षों का परिवारवाद है। घर भर मिले थे मुलायम सिंह तब सत्ता में आए थे, घर भर मिले थे बहन जी के लोग तब सत्ता में आए थे। आज घर, किसी घर में घर भर के लोगों को लाया जाता है। हमने घर भर के लोगों को भगत सिंह बनाया, हमने घर भर के लोगों को रेल पर लाइन पर बैठाया, सबके संघर्ष किया हूँ और घर भर के लोग मिलके आज के दिन पूरे प्रदेश में ये घर परिवार नहीं है, पूरा हमारा पार्टी परिवार है। आज के दिन में हमारे पार्टी के लोग निर्णय लिए तो पार्टी बन गई कि पिछली सरकारों ने, हमारे समाज के लोगों ने निर्णय लिया तो हम चुनाव लड़े, एक सीट मेरी है, मेरा, मैं पहला, दूसरे दूसरे प्रत्याशी देखिए विजय मिश्रा जी जीते हुए, ऐसे कैसे कह सकते हैं कि आपने परिवार को दे दिया टिकट?
तो आपने मुलाकात करी।
टिकट तो मैंने पंद्रह निषादों को दिया था, हर बिरादरी को दिया था बहत्तर सीटों में से। मैं ये कहना चाहता हूँ मेरे समाज के लोगों ने निर्णय लिया, उपचुनाव गोरखपुर में लड़ गए, आप देख लो जो है मुख्यमंत्री की सीटों पर हमें जीत मिली। फिर समाज ने निर्णय कर नहीं, आरक्षण दिल्ली और राज्य में केंद्र में सरकार है, उससे मिलेगा, इनके साथ आ
बिल्कुल संजय जी, लेकिन आपकी मांगे जो है वो वाजिब है और आप जो बातें कर रहे हैं, अगर आप समाज के लिए आगे बढ़ रहे हैं तो बिल्कुल जरूरी है। और आपको जो पद की मांग करी है उस पर बीजेपी सहमति बनी है कि नहीं, कुछ बातों पर आपको लेकर, क्योंकि आपने तमाम बड़े नेताओं से मुलाकात करी है इस दौरान, जब मुख्यमंत्री yogi adityanath भी गए हुए थे दिल्ली, तब भी आपने वहां पर अमित शाह और जेपी नड्डा से मुलाकात करी, उसके बाद केशव प्रसाद मौर्य, उसके बाद आपने मुख्यमंत्री yogi adityanath से मुलाकात की, तो किसी बात पर तो सहमति बनी होगी, क्या बात हुई?
निश्चित उन्होंने कहा कि भाई देखो महामारी के नाते पिछला समय थोड़ा ऐसा था, नहीं हो पाया, अब जल्दी से आपके काम हो जाएंगे और टाइम अब नहीं लगेगा। नड्डा साहब ने खुद अगर हमारे मिलने की बात को ट्वीट किया हो, हम लोगों के खुशी खुशी वेल डन है कि उन्होंने जाओ अपना काम करो और आप तैयार रहो, हम 2022 में मिलेंगे।
लेकिन संजय जी, इसी दौरान हमने दूसरा बयान स्वामी प्रसाद मौर्य का भी सुना, जहां पर उन्होंने बोला कि आपका वजूद जो है वो भारतीय जनता पार्टी से ही है, तो क्या क्या लेंगे इसको फिर आप?
हम तो कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं थी तब से मैं वजूद में आ गया। मैं तेरह जनवरी 2013 में मैं, मैं श्रृंगवेरपुर धाम पर मैंने संकल्प लिया कि कांशी राम तीन लोगों के साथ दिल्ली में कसम खाए तो सत्ता में पांच बार आए, बीस साल तक उन्होंने सत्ता में आए, आरक्षण का बैकलॉग भरा और दलितों को आज के दिन में आज कानून से आज दलित के बेटे को कोई नेता नहीं बचाता, कानून बचाता।
लेकिन उन्होंने भी एक ही चीज कही ना संजय जी, उन्होंने ये चीज कही ना स्वामी प्रसाद मौर्य ने कि आपका अस्तित्व है भाजपा से, उन्होंने ये नहीं बोला कि हमारा अस्तित्व है।
मैं कहता मैं कहता हूँ आज मेरा, मेरा अस्तित्व मेरे कार्यकर्ता मेरे वोट हैं, मेरे वोट बैंक हैं। आज वोट बैंक निषाद पार्टी में आ गया, तब सभी लोग पहचान रहे हैं। निषाद पार्टी में आने के नाते डॉक्टर संजय की पूछ है, निषाद पार्टी में आने के नाते हम गोरखपुर जीते थे, इससे पहले भी बहुत निषाद लड़ रहे थे। निषाद पार्टी के नाते आज के बाद निषादों को थोड़ा पिछली सरकारों ने जो कानून बना के दर दिया, अब कम से कम कानून नहीं बन रहा है। निषाद पार्टी की देन है कि आज के दिन में पूरे देश में निषाद क्या होते हैं, अठारह परसेंट है, एक सौ साठ सीटें हैं, सत्तर सीटें निषाद बाहुल हैं, सत्तर हजार से ऊपर है। नदियों कौन सा कानून बहना, मछली मारने में बहुजन समाज पार्टी चली गई, वही अधिकारी है। मैं तो उन्हें नसीहत दूंगा कि उन अधिकारियों को देखो कि क्या कर रहे हैं, और वही मछली वही अधिकारी हैं जो samajwadi party में टेंडर कर दिया, फिर निषाद नाराज हो गए। वही अधिकारी बैठे हुए हैं कि जो टेंडर को पंद्रह गुना बढ़ा के पंद्रह दिन में जमा करने का कर दिया, सारी मछली वोट वोट बार।
संजय जी, लेकिन सवाल तो यही आ जाता है घूम फिर के कि आपको क्यों सीएम बना दिया जाए, डिप्यूटी सीएम का पद आपको क्यों दे दिया जाए जब ओबीसी का इतना बड़ा चेहरा केशव प्रसाद मौर्य ऑलरेडी भाजपा में शामिल है, स्वामी प्रसाद मौर्य है भाजपा में, तो आपको डिप्यूटी सीएम का पद क्यों दिया जाए?
तो आज के दिन में हम कहते हैं आज के दिन में इतने दिन मौर्य समाज, मौर्य सी सीएम है, लेकिन कभी मौर्य के लोग रोड पर नहीं आए होंगे किसी आंदोलन के लिए, अपनी समस्या के लिए। इसके मतलब डिप्टी सीएम बनने के बाद मौर्य समाज का दर्द कम हो गया, उनके लोग आज राजनीतिक संरक्षण में हैं। लेकिन आज हम लोग दो साल से निषाद पार्टी भारतीय जनता पार्टी के साथ है, दर्जनों बार हम लोगों को रोड पर आना पड़ा। गोरखपुर में दो सीट हम जीते थे, हमारा कार्यकर्ता निषाद पार्टी निषाद जीता था उनतीस सौ बत्तीस सौ वोट से, लेकिन वो दूसरे दिन एक अधिकारी जो है यादव समाज के थे, उन्होंने उसका प्रमाण पत्र न दे के हारे वाले को दे दिया, जीते वाले को रोक दिया। हमारे मैं डीएम से दस बार कहता रहा लेकिन माने नहीं, और जब हमारे लोग चौकी फूंक दिए, वो भी मुख्यमंत्री के क्षेत्र में, अभी डीएम बने हुए हैं, ऐसे ही डीएम तो बर्बाद कर रहे। जब मुख्यमंत्री के क्षेत्र में जब फूक गया जो चौकी और थाना और कई जो, तब प्रमाण पत्र मिला, तो इसके मतलब हमारे लोग संघर्ष कर रहे हैं ना। अगर हम लोगों का चेहरा डिप्टी सीएम का हो जाएगा तो अधिकारी डरेंगे, ये काला कानून नहीं बनाएंगे, अन्याय नहीं करेंगे और जीते को हराएंगे नहीं। और इस तरीके हमारे हमारे समाज का मुद्दा, जिस समाज का चेहरा होता मुख्यमंत्री में, उनसे अधिकारी डरते हैं, उनकी समस्याओं का समाधान।
लेकिन जब भी आपने हिस्सेदारी मांगी है सत्ता में, आपने या तो संजय निषाद का नाम लिया है या फिर प्रवीण निषाद का, समाज नहीं आया है ना।
दलित समाज की बेटी, मैं क्या मैं कहता हूं आज के दिन में समाज रोड पर आता है, वोट तो समाज हमारे कहने पर दिया है। निषाद पार्टी के डॉक्टर संजय को political god father of fisherman की उपाधि मिली है, political god father of leatherman की उपाधि कांशी राम साहब को मिली, और उनकी बेटी जब मुख्यमंत्री बनी तब जो संविधान में लिखा हुआ था तब संविधान से उसे सुरक्षा मिली। उसी संविधान में मझवार, गौड़, तुरैया, खरवाल, बेरार, खरोट, कोली, सात नामों से हम अनुसूचित जाति की सूची में बद्ध हैं। हमारा नाम जबरदस्ती पिछड़ी में डाल दिया, जो गैर संवैधानिक है। जब राष्ट्रपति ने लिख दिया हो, उसका नाम अगर पिछड़ी में डालते संविधान के गलत है, ये उल्टा हुआ, तो उसी को बदलने के लिए हमारा समाज डॉक्टर संजय को सीएम बनाना चाहता।
ठीक है, लेकिन बानसेफ, काशी राम की बात करिए, आपने बानसेफ से भी हट गए थे आप, उसके बाद कहीं ना कहीं ये तो साफ झलकता है ना कि आप सपा में गए, आपने अपनी मांगों को रखा, वो नहीं मांगे, तो टफ नेगोशिएटर आप हमेशा से रहे कि आपकी मांगे मांगी गई, मानी गई तो ठीक है, नहीं मानी गई तो आप फिर वहां से हट जाते।
देखिए,
तो अब बीजेपी में भी आपने मांग रखी है संजय जी, क्या वो मानी जाएगी तो आप रहेंगे? अगर नहीं मानी जाती है, मान लीजिए अगर एक परसेंट मैं बात कर रही हूँ, अगर वो नहीं मानते हैं, मैं आपको पूरा नहीं बोलूंगी लेकिन एक परसेंट ही मान लीजिए आप कि वो डिप्यूटी सीएम पद के लिए आपको नहीं बोलते और के, कैबिनेट में आपको मंत्री के तौर पर नहीं बोलते हैं, तो क्या आपके पास दूसरा विकल्प अभी मौजूद है?
देखिए, हमने कोई मांग नहीं रखी है। भारतीय जनता पार्टी ये मुद्दे की लड़ाई हम बहुत पहले से लड़ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने कहा ये हमारे साथ आओ, ये मुद्दे हम हल कर देते हैं। हमारी कोई मांग नहीं है। जो मुद्दे हैं वो उससे हल करने में अगर भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा तो नहीं करेंगे। एक लेटर अगर उत्तराखंड में दे दिया कि शिल्पकार जाति नहीं जातियों का समूह है, उत्तराखंड में सरकार है तो वही लेटर देना है, मझवार जाति नहीं जातियों का समूह है, उत्तर प्रदेश में फिर बीजेपी की सरकार रहेगी, हम उसके सहयोगी रहेंगे। हमको हमारे मुकदमे वापस हो जाए, बहुत कठिन नहीं।
संजय जी, आपने फिर मेरे सवाल का,
मैं मैं कहता हूं कि मुकदमे वापस हो जाए तो कोई ऐसा कठिन मुद्दा नहीं है। मांग नहीं, बीजेपी ने खुद कहा उसे।
संजय जी मैंने आपसे सवाल डायरेक्टली ये पूछा, अगर आपकी मांग पूरी नहीं हुई तो क्या बीजेपी के साथ आप दुखी होकर रहना पसंद करेंगे या फिर विकल्प आपने तैयार रखा हुआ है?
मैं, मैंने उनसे बता दिया हूं पार्टी के लोगों से कि मेरा समाज दुखी है इस समय, हम तो आपके साथ अब भी हैं, अंत में रहेंगे जब तक जब तक दरवाजे से आप हटा नहीं दोगे।
विकल्प क्या है?
लेकिन मेरे समाज के लोग अलग हो रहे हैं, अलग हो रहे हैं। इस समय त्रिस्तरीय चुनाव में आप देख लें, हम कहते
स्वामी प्रसाद मौर्य का जवाब दीजिए ना फिर संजय जी, उन्होंने कहा है कि आपका अस्तित्व है भाजपा के साथ, तो आप बोल दीजिए हमारे पास विकल्प है।
हम कहते हैं आज के दिन में, आज के दिन में देख लिए त्रिस्तरीय चुनाव में हमारे लोग अलग हो गए तो क्या दशा उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी। मैं कह रहा हूं ऐसा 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 मेरे पास मैं
संजय जी बोल दीजिए ना कि आपके पास विकल्प क्या मौजूद है। उन्होंने तो आज साफ तौर पर कह दिया स्वामी प्रसाद मौर्य ने कि आपका अस्तित्व ही भाजपा के साथ है, उन्होंने ये नहीं बोला कि हमारा अस्तित्व है।
मैं कह रहा हूं कि हमारे हमारे मुद्दे दिल्ली और उत्तर प्रदेश से हल हो सकते हैं कि सबको हमने देख रखा है, सत्तर साल में सभी पार्टी को दे रखा है ना, कोई बाकी नहीं है तो विकल्प क्या है? जब पिछली सरकारें उन्हें हम देख चुके हैं तो फिर आगे क्या देखना है, क्या बाकी रह गया पिछली सरकारों का कि कोई बका हो तो हम देखने के लिए किसी तीसरे को देखें। हमारी पार्टी खुद चुनाव लड़ने के लिए बनी हुई है और भारतीय जनता पार्टी को मेरे साथ लेने से, हमारे मुद्दे हल करने से फायदा होगा। हमें पूरा विश्वास है कि अंत तक कोई भारतीय जनता पार्टी सारी बातें करेगी। अभी टाइम, अभी तो कोरोना खत्म हुआ, अभी छह महीना है।
तो आपने देखा ना, बारह सीटों पर अपना दल ने जीत हासिल करी, उसके बाद भी आठ सीटों पर ओम प्रकाश राजभर ने सीटा जीत हासिल करी, उसके बाद भी उन्हें मंत्रिमंडल में शामिल नहीं किया गया। अपना दल की नाराजगी यही है। उसके बावजूद आपको क्या लगता है आपकी मांगों को सुना जाएगा? ओम प्रकाश राजभर जी तो चीख चीख के कह रहे हैं कि नहीं सुनेंगे, आप हमारे साथ आ जाइए, क्यों क्यों नहीं जाते उनके साथ आप?
मैं कहता हूं उनके पास क्या है, एटीएम मतलब अकाउंट में रहेगा तो मिलेगा, अगर उनके बैंक में कुछ होता तो शायद इस तरीके नहीं होता। हमारी मुद्दे, ओम प्रकाश भाई तो मुद्दे भटक गए हैं। पासी जो भर जो है तरमाली पासी अनुसूचित जात में है, अनुसूचित जात की सुरक्षा दिलाने के लिए पार्टी बनी थी, अब पिछड़े में बंटवारा मांग रहे हैं। तो हमारा मुद्दा, हमारी पार्टी का जन्म संघर्ष का जन्म है। हम रेल रोकते हैं, हम सड़क रोकते हैं, हमारे लोग जो है जंतर मंतर करते हैं, हमारे लोग ज्ञापन देते हैं। अभी हमने पिछले सात तारीख को, सात जून को हम लोगों ने पूरे प्रदेश में हर तहसीलों में ज्ञापन दिलाया। आज के दिन में फिर हम तहसीलों में ज्ञापन दिलाएंगे। जब तक हमारा हिस्सा नहीं मिल जाता हमारे लोग रोड पर आते हैं।
लेकिन संजय जी वो मुद्दों से भटके मैं मान रही हूं, आप मुद्दे पर है मैं ये भी मान रही हूं, लेकिन आपको मुख्यमंत्री का पद मिल रहा है, आप उस मुख्यमंत्री के पद से आप अपने समाज के तमाम मुद्दों को उठाकर उनकी तमाम मांगों को पूरा कर सकते हैं।
हम कहते हैं कि हमारे लोग, मैं कह रहा हूं कि भारतीय भारतीय जनता पार्टी को सोचना है।
लेकिन वो भी तो जरूरी है।
मैंने उन्हें बता दिया, उन्हें फायदा होगा तो मेरा आरक्षण लागू करेंगे, उन्हें फायदा होगा तो हमें मंत्रिमंडल में रखेंगे, उन्हें फायदा होगा तो हमारे मुकदमे वापस करेंगे ना। हमारा तो पहला मुद्दा है आरक्षण, दूसरा मुद्दा हमारा है हमारे पार्टी का कि हमारे मुकदमे वापस हो, पिछली सरकारों ने जो हमें दर्द दिया।
ओम प्रकाश राजभर की बात नहीं करी आपने।
तीस, तीसरा मेरा तीसरा मेरा मुद्दा है कि हमारे समाज की जो ताल घाट नदी छीता रोजी रोटी छीन लिया, उसे कानून बना के वापस किया जाए।
अच्छा चलिए ये बता दीजिए, आपने ओम प्रकाश राजभर के इस
हमारा हमारा चौथा है, चौथे नंबर पर हमारा है कि हम लोग पार्टी में, हमारी पार्टी समाज पार्टी के साथ रहेगी सरकार के, तभी ये सब लागू हो पाएंगे, क्योंकि सत्तर साल से संविधान में लिखा हुआ है लेकिन लागू नहीं हुआ, इसीलिए कि हमारा प्रतिनिधित्व नहीं था और पावरफुल हम लोग कैबिनेट में और नहीं थे। उप मुख्यमंत्री मेरे समाज का डिमांड है और मेरे समाज का सलाह है, मांग नहीं मेरा कोई है, हम जी हम लोग कोई मांग नहीं, मेरे समाज का सलाह है बीजेपी को कि अगर कम वोट वाले को चेहरा लगा रहे हैं तो ज़्यादा अट्ठारह परसेंट वोट है जिसका, ऑन रिकॉर्ड देख लीजिए, उन्नीस सौ इकतीस की जनगणना देख लीजिए, केवट मल्ला बिंद कश्यप कहार धीवर रैकवार बाथम सुरैया कलवट चाही ये लोधी, ये सारे जो हम उपजातियां थी, बारह किताबें लिखा हूँ, तो ये बारह किताबें लिखा हूँ, सामाजिक रूप से हम इकट्ठे किए हैं, उस सामाजिक ऊर्जा को राजनीति में बदलने के लिए हमारे पास कैडर हैं, क्राउड नहीं है।
बिल्कुल उपजातियां थी और आपके साथ
हम डाटाबेस सिस्टम से काम करते हैं और कम कर, काम करके हम लोगों ने सफलता प्राप्त की है। सत्तर साल अलग बात है, हम लोग सात साल में एक तहलका मचा दिया है, देख लीजिए।
संजय जी, लेकिन ओम प्रकाश राजभर जी ने जो आपको ऑफर दिया है आपने ठुकराया, आपने सीधे बोला कि उनके मुद्दों से वो भटक चुके हैं इसलिए मैं उनके साथ नहीं जाना चाहता, लेकिन जो उन्होंने ऑफर दिया है,
नहीं नहीं, उनके पास हमारे मुद्दे को हल करने भर का ताकत ओम प्रकाश भाई के नहीं होगा। जिस दिन उनका मुद्दा हल करने की ताकत आ जाएगी, ताकत है बीजेपी में, ताकत है केंद्र और राज्य में, उसके साथ शक्ति में राष्ट्रीय जो राष्ट्रीय पार्टी है, हम संविधान में सुरक्षा तो पार्टी जो सत्ता में वही दे सकती है, हम उसे, हम अपने लोगों तो सत्तर साल से हमारा समाज सत्ता से दूर होकर सताया गया, कम से कम अब सताया नहीं जा रहा है। अभी आज के दिन में मतलब खुश नहीं कर पाई भारतीय जनता पार्टी, लेकिन दुख भी नहीं दिया। हम कहते पिछली सरकारों ने तो कानून बनाकर दुख दिया है।
लेकिन आप ये मान रहे हैं ना कि भाजपा के साथ रह के ही आपका कुछ कल्याण हो पाएगा,
निश्चित रूप से दिल्ली में उनकी सरकार है, कलम उनके पास है, हम कोई मांग नहीं बढ़ी है।
लेकिन मांग भी तो बड़ी है संजय जी।
हमारे लोग तो उसी मुद्दे पर, आरक्षण के मुद्दे पर, मुकदमे वापस के मुद्दे पर, अपने तालघाट नदी के मुद्दे पर और निषाद पार्टी का सत्ता में भागीदारी जो है दिल्ली में, ये
चलिए संजय जी, पॉलिटिकल एनालिस्ट ये भी कहते हैं कि आपके साथ सिर्फ निषाद वोटर्स हैं, बिंद और जो है बिंद तो सबसे ज्यादा नाराज हैं आपसे, कहीं ना कहीं उनकी वोट बैंक जो है आपसे थोड़ा खिसका है। आपको क्या लगता है आप कितनी कितनी सीटों पर अब भाजपा को टक्कर दे पाएंगे अगर वो आपकी मांगों को नहीं मानते हैं, और आप क्या अलग होने की स्थिति में हैं भाजपा से?
मैं ये कह रहा हूँ, आप बोलो, जो लोग झगड़ा लगा रहे हैं कि डॉक्टर साहब के साथ बिंद नहीं है, कश्यप नहीं है, धीवर नहीं है, रैकवार नहीं है, तो आखिर वो किसके साथ है भी तो बताएं।
आखिर उनके साथ होते तो सत्ता में क्यों नहीं आए हो? आज के दिन में हम तो जो भी हम दूसरे के ऊपर आरोप नहीं लगाते। आज के दिन में हमने अपनी बेटी की शादी बिंद में किया, अपने बेटे की शादी कश्यप की है, एक बेटे की शादी मल्लाह में किया है, तो अब एक बेटा बचा। मैं कहता हूँ हम तो राजनीति सामाजिक रूप से करने के लिए काम किए है, प्रैक्टिकली रूप से हमारे साथ बिंद भी है। आप देख लो, रमे रमे हम कहते हैं आज के दिन में आप भदोही में देखिए, मैंने बिंद के बेटे को एमपी बनवाया अपनी सीट खाली करके।
कितनी सीटों की ताकत?
भदोही मैं लड़ने जा रहा था, लेकिन मैंने, हमारा बूथ नहीं गठन था, मैंने उन्हें लड़ाया।
लेकिन कई उनमें से विधायक जेल में भी हैं संजय जी।
तो नहीं, हम कहते भदोही में रमेश जो बिंद हैं वो भारतीय जनता पार्टी का सांसद हैं। हम कहते आज के दिन में हमारे साथ सारी जगहों पर, हमारे साथ सभी जिलों में सभी उपजातियां हैं। वो जब हम यहाँ मीटिंग करते तब पता चलता है। हम अभी जब समय आएगा तो सब दिखेगा मेरे साथ कौन है।
संजय जी, कितनी सीटों की ताकत?
हमारी बात 160 सीटें निषाद बाउल हैं, 70 सीटें हमारे पास 70-75 हजार से अधिक है। हम बूथ गठन कर रहे हैं। हम कह रहे हैं कि 1000 झीलें हैं, 7 नदियां हैं, हर गांव पोखरे, कोई ऐसा विधानसभा नहीं है जहां हम पंद्रह पच्चीस पंद्रह से पच्चीस हज़ार वोट नहीं हो, लेकिन हम इतने वोट बैंक वाले हैं। हमारा मुद्दा ही भारतीय जनता पार्टी ने मैंने बता दिया कि हमारा आरक्षण हल करिए, जो सीटें देना हो, सीटें तो चाहिए क्योंकि सीट नहीं रहेगी तो हमारे मुद्दे हल होने के बाद इम्प्लीमेंट नहीं होंगे। जो इच्छा करेगी सीटें वो दे दी जाएगी।
तो मतलब हम फिर मान ले कहीं ना कहीं संजय जी आपने बात कही है, क्योंकि लगातार ये देखा गया है कि जो सहयोगी दल होते हैं वो बड़ी मांग रखते हैं, लेकिन नेगोशिएट करते करते आ जाते हैं कि सीटें आप जितनी दे दीजिए। तो आप भी उसी मुद्दे पर आ गए, आपने अभी बोला
नहीं, हम हमने तो कहा हमारा मुद्दा हल होना चाहिए। हम समाज समाज नहीं रहेगा तो पार्टी कैसे खड़ी होगी? समाज के लिए हम लड़ाई लड़ रहे हैं, समाज मेरे साथ है, समाज नहीं रहता तो नहीं
नहीं तो नेगोशिएट हो जाएगा, यानी कि डेप्यूटी सीएम का पद आते आते कहीं ना कहीं कोई भी सीट आप दे दीजिए, ये तो नहीं हो जाएगा।
नहीं हम कह रहे हैं हमारे आरक्षण का मुद्दा हल होना चाहिए, हमें पद प्रतिष्ठा नहीं चाहिए।
डेप्यूटी सीएम का पद बताइए ना।
हम कहते हैं उनका तो उनका मांग है ना, मेरे समाज का सलाह है, हमारा मांग नहीं है। मैंने पहले दिन भी बताया मेरे समाज का सलाह है कि ऐसा बीजेपी करे, वो सलाह को अगर आप मांग बोलते हैं तो अलग है।
उस सलाह को अगर बीजेपी नहीं मानती है तो जो सीटें वो देंगी, जो पद वो देंगी, उस पर आप खुशी खुशी विराजमान हो जाएंगे, हम ये मान लें।
अरे वो तो अरे मैं मैं नहीं कहता हूँ उनका समा, हमारे समाज ने उनसे कहा कि सलाह है, अगर वो सलाह उन्हें अच्छा लगेगा उनके ऊपर है, नहीं सलाह अच्छा लगेगा तो सलाह में क्या जाता देने में, सलाह दे दिया। हमारे समाज का मुद्दा केवल आरक्षण, हमारे समाज का मुद्दा है मुकदमे वापसी, तालघाट नदी, बहन जी ने जो छीना था।
तो संजय जी मैं ये मान लूं ना, आपका स्टेटमेंट मैं यही दर्ज करूं कि अगर आपने जो मांग रखी है उस पर बीजेपी मान जाती है तो भी ठीक है, नहीं मानती है तो थोड़े बहुत दुख के साथ, क्योंकि डेप्यूटी सीएम का पद नहीं मिला, कैबिनेट में मंत्री पद नहीं मिला, तो हम खुशी खुशी उनके साथ फिर भी रहने के लिए तैयार हैं।
मैंने उनसे कह दिया कि जब आप अपने दरवाजे से हटा दोगे डॉक्टर साहब तब हम जाएंगे, हमारे लोग आपसे दूर हो रहे हैं, उसके लिए आप इतना जल्दी काम करिए। हम पद प्रतिष्ठा नहीं, इस निश्चित रूप से मैंने तो नड्डा उनके
आप मुख्यमंत्री से मुलाकात करके आए हैं ना संजय जी, तो कुछ तो कुछ तो थोड़ी बहुत तो आपको दिया होगा उन्होंने कि नहीं आप निश्चिंत रहिए, हम आपके ये पदों पर आपकी सहमति बना देंगे, या ऐसा कुछ तो सुनिश्चित किया होगा।
मैं कह रहा हूँ आज के दिन में मेरे मिलने का एक फायदा आप देख सकती हैं कि जैसे मैं मिलने का मिल गया वैसे ही भारतीय जनता में बैठकें शुरू हो गई। बैठ कोई व्यक्ति निर्णय तो लेता नहीं है, उनकी बैठकें शुरू हो गई, इसके मतलब गुड है। और आज के दिन में दिल्ली में मैं मुख्यमंत्री जी से मिला, बधाई देना था, और नड्डा साहब को हम हम समाज में बधाई देने गए थे कि पहली जब मैं बधाई इसलिए देने गए थे कि सार्थक वार्ता हुई, उन्होंने कहा आपकी सभी मांगें जायज़ है और जल्द उसके लिए पूरा हो जाएगा।
सिर्फ बधाई, डेप्यूटी सीएम का पद जायज है।
नहीं, ये तो वहाँ, ये तो हमारे लोगों का सलाह है, हमारे लोगों का मांग जो है आरक्षण है, मेरे लोगों का मांग जो है वो जो है उनका मुकदमा है तालघाट नदी।
ठीक है, आखिरी सवाल आ, संजय जी आपसे, akhilesh yadav कैसे नेता है और क्या लगता है, क्योंकि अगर हम विपक्ष की बात करें तो सबसे बड़ा चेहरा वही है इस, इस वक्त उत्तर प्रदेश में, और जो कांटे की टक्कर दे रहे हैं लगातार, उनकी जो 2022 के चुनाव को लेकर तैयारियां भी उन्होंने दुरुस्त कर रही है, और ओम प्रकाश राजभर की नाराजगी भी अब भाजपा से कहीं ना कहीं उनके लिए कमजोरी पड़ेगी, और आपने तो मांग करी ही है।
मैं देखो, हम अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष नेता हैं, हम अपने समाज के नेता हैं, और, और समाज पूरा जब राजनीति होती है तो समाज तय करता कौन अच्छा है। कोई व्यक्ति कह दे कि कोई नेता अच्छा है कौन नहीं है, ये हम अपने बारे में कह सकते हैं कि अगर हम अच्छे नहीं होते, हमारे मुद्दे अच्छे नहीं होते तो शायद मेरा समाज इतना साथ नहीं देता। और इतनी बात हमको दिल्ली तक वकालत आज सत्तर साल हो गया, इस मुद्दे की वकालत करने के लिए कोई नेता, घिसे पीटे नेता तो हर पार्टी में पड़े हुए हैं, लेकिन वो आवाज़ नहीं, हर पार्टी में पड़े हुए हैं, मैं नहीं कहूँगा, लेकिन दिल्ली में प्रधानमंत्री तक अपनी वकालत करना, राष्ट्रीय अध्यक्ष पार्टी का गृह सचिव के पास जहाँ मुद्दे हल हो सकते हैं वहाँ तक वकालत करने की क्षमता प्रधानमंत्री ने तो यही कहा कि डॉक्टर साहब आज सत्तर साल में, मतलब हम जितने जब से राजनीति कर रहा हूँ तब से पहला व्यक्ति आप मिले हो कि अपने समाज के मुद्दे के हल मांग रहे हो, अपने लिए कुछ नहीं मांग रहे।
akhilesh yadav संजय जी,
आज भी मैंने बताया हमारे समाज का मुद्दा हल हो जाए, जो भी भारतीय जनता पार्टी को देना हो हमारा समाज को, मेरे समाज को दुख दे के भाजपा सुख नहीं भोग सकती, क्योंकि चौथे जिसने भी दुख दिया वो आज दुखी है। तो मैं
लेकिन आपने आखिरी में ये कह दिया भाजपा जो भी देगी हम उससे खुश हो जाएँगे।
निश्चित रूप से।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया संजय जी हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए और अपना कीमती समय हमें देने के लिए। हालांकि जिस तरह से संजय निषाद जी ने कहा है कि भाजपा जो भी देगी हम खुश रहेंगे, लेकिन 2022 के चुनाव में मैं लगातार कहती आई हूं कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में आप नहीं बता सकते कि कौन सा पासा कब पलट जाए और कौन सी नई मोड़ इस राजनीति में निकल के आ जाए। वैसे ही अब भाजपा के सहयोगी दल लगातार मांग उठा रहे हैं, संजय निषाद ने भी मांग उठाई। हालांकि उनका कहना है कि उनके सहयोगी दलों ने यह मांग उठाई कि आपको डेप्यूटी सीएम का चेहरा होना चाहिए, लेकिन नेगोशिएट करते करते पार्टी में कोई भी पद मिलेगा तो संजय निषाद जी को चलेगा। ओम प्रकाश राजभर के साथ वो नहीं जाएंगे क्योंकि वो अपने मुद्दों से भटक चुके हैं। इसी के साथ मैं यहां पर आपसे लेती हूं इजाजत, फिर हाजिर होंगी किसी नए मुद्दे के साथ। आप कहीं मत जाइएगा, स्वस्थ रहिए, सतर्क रहिए और हाँ, कीर्ति मंडुला के साथ देखते रहिए Prime tv.